Hello everyone, welcome you all to Banking Fluent NK. Hope you are doing good in your studies. So friends, पिछले कुछ दिनों से मैंने ना कोई वीडियो बनाई है और 15-16 डेज़ से लाइक 15-20 डेज़ से मैंने कोई स्टडी भी नहीं करी, क्योंकि हमारे घर पे ना थोड़ा सा काम चल रहा था जिसकी वजह से मैं पढ़ भी नहीं पाई और मैंने कोई वीडियो भी नहीं बनाया। बट अब मैंने L I C double A O का फॉर्म फिल किया है, that is why मुझे अब पढ़ना तो डेफिनेटली पड़ेगा ही, ठीक है। इस फॉर्म को फिल करने का मेरा मेन रीज़न यही था कि जो मैं अपनी स्टडी को अभी डिसकंटिन्यू कर रही हूँ उसके लिए थोड़ा सा मोटिवेशन आया कि मुझे कुछ ना कुछ करना है, क्योंकि मैंने कोई फॉर्म फिल करके रखा है, ठीक है। सो अभी मैं, मेरी जो भी स्ट्रेटजी रहेगी L I C double A O के एग्जाम के लिए, तो वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी, ठीक है। प्री प्लस मेंस की स्ट्रेटजी मैं इस वीडियो में शेयर करूँगी अपनी। सो, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं L I C double A O exam pattern की, ठीक है। तो आपको पता है यहाँ पर प्रीलिम्स होना है, मेन्स होना है और इंटरव्यू होना है। और अगर हम प्री के पैटर्न की बात करें तो सेम टू सेम बैंकिंग जैसा पैटर्न है। इसमें सिर्फ डिफरेंस इतना है कि इंग्लिश लैंग्वेज आपकी क्वालिफाइंग नेचर हो गई है इसमें, ठीक है। और इंग्लिश लैंग्वेज में आपको मिनिमम टेन मार्क्स लेके आने और बस इतना ऐसे आपका काम हो जाएगा। और बाकी के जो रीजनिंग और क्वांट्स के मार्क्स मिलकर के आपकी जो मेरिट बनेगी, ठीक है। आपका thirty five thirty five marks का दोनों का पेपर होगा रीजनिंग क्वांट का, सेवेंटी में से आपको मार्क्स लेके आने हैं। और लास्ट ईयर अगर मैं प्रीलिम्स की कट ऑफ की बात करूँ तो it was fifty eight for general category, तो इस बारी आपको sixty two sixty three plus target रख के चलना है, ठीक है। क्योंकि अब क्या हो रहा है, एग्जाम्स का जो लेवल है वो अप होते जा रहा है हर एक, you know आप देख पा रहे हो, जैसे हमारे जितने भी अभी एग्जाम्स हुए हैं, I B P S P O, S B I clerk, S B I P O, सब कुछ, सब किसी का, ठीक है, पैटर्न हाई होता जा रहा है लेवल, ठीक है। तो इसमें भी आपको sixty two sixty three plus target रख के चलना है, ठीक है। ये तो हो गई एक बात। अब मेरी इसके लिए प्री के लिए मैं मेंस के बारे में भी डिस्कस करूँगी। प्री के लिए स्ट्रेटेजी मेरी सिंपल है, मैंने सिर्फ डेली का एक मॉक लगाना है, ठीक है, L I C double A O pre का। उसके बाद मुझे पता है कि जैसे मैंने पंद्रह बीस दिन से कुछ भी नहीं पढ़ा, क्वांट्स की स्पीड मेरी बहुत रिड्यूस हो गई है, उसके लिए मुझे एक अलग से एक या दो सेक्शनल क्वांट्स के लगाने हैं, इतने में मेरा काम हो जाएगा, ठीक है। ये मेरी क्वांट्स के लिए और प्री के लिए स्ट्रेटजी है। इसके अलावा प्री के मतलब ये सब करने के बाद मैं इंश्योरेंस अवेयरनेस को साथ साथ पढ़ूंगी, क्योंकि बाद में एक ही मंथ आपको मिलेगा मेंस के लिए, तो उसमें आप नहीं कर पाओगे अच्छे से, ठीक है। तो आपको इंश्योरेंस साथ साथ करते कवर, कवर करते जाना है। और इंश्योरेंस के पीडीएफ्स वगैरह सब कुछ मैंने आपको मतलब यहाँ पे बताऊंगी और शेयर भी कर दूंगी टेलीग्राम ग्रुप में, ठीक है। इवन मैं कर ही चुकी हूँ। तो अभी मैं आपको बताती हूँ मेंस के लिए। ये तो आपका प्री का हो गया, बस इतना। मेंस का एक सेकेंड में जूम कर दूँ थोड़ा सा इसको, I hope it is clear now. So यहाँ पे आप देख सकते हो रीजनिंग मिनिमम, रीजनिंग में आपको थर्टी क्वेश्चन आएंगे, three marks each, total marks ninety marks का पेपर होगा। फिफ्टी परसेंट आपको मिनिमम मार्क्स लेके आने हैं। अगर नब्बे मार्क्स का पेपर है तो मिनिमम आपको फोर्टी फाइव लेके आने हैं, ठीक है, तभी आप क्वालिफाई करोगे। उसके ऊपर तो आप जितने भी ला सकते हो उतना ही, ठीक है। और नेक्स्ट है करंट अफेयर्स। करंट अफेयर जैसे आप बैंकिंग करते आ रहे हो वैसे ही करने हैं। लास्ट फोर फाइव मंथ्स के करंट अफेयर मिनिमम करके जाने हैं, फोर मंथ के तो मिनिमम करने ही करने हैं, ठीक है। आपको आप करना नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी के अच्छे से करंट अफेयर करना और मार्च के जो भी दस पंद्रह दिन के बनेंगे, ठीक है।
उसके बाद जो डेटा एनालिसिस का पोर्शन है, यहाँ पर सेम रीजनिंग के जैसे थर्टी क्वेश्चन आएँगे, थ्री मार्क्स ईच, नब्बे मार्क्स का पेपर। यहाँ पर भी मिनिमम फोर्टी फाइव आपको लेके आने हैं और करंट अफेयर्स में तीस क्वेश्चन आएँगे, दो मार्क्स का ईच होगा, सिक्सटी टोटल और इसमें से थर्टी मिनिमम लेके आने हैं। सिमिलरली इंश्योरेंस और फाइनेंशियल मार्केट में thirty question, two marks each और यहाँ पर भी थर्टी लेके आने हैं। और जो मेन कन्फ्यूजन है ना, ये ना इसी के सोर्सेज के रिगार्डिंग है, तो अभी मैं आपको इसके सोर्सेज बताती हूँ। उसके नेक्स्ट है इंग्लिश लैंग्वेज, ऐसे लेटर और ऐसे लेटर राइटिंग का पेपर होगा। ये आपका तभी चेक होगा जब आपके ये ऊपर वाले जो चार सेक्शन है ये आप क्वालिफाई कर जाओगे, ठीक है, मिनिमम इतने इतने नंबर लेके आओगे। उसके बाद अगर मैं मेंस की कट ऑफ की बात करूँ तो last year it was around two zero three, two zero four, ठीक है, इतनी कट ऑफ थी जनरल की। तो वही आपको दो सौ दस करीब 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 इतना टारगेट रखना ही है, दो सौ दस, दो सौ पंद्रह मार्क्स का, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं इंश्योरेंस और फाइनेंशियल मार्केट अवेयरनेस के सोर्सेज की। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, सबसे पहले आपको क्या करना है, मैंने ना दो पीडीएफ्स हैं वो हमारे टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दिए हैं, तो वो आपको रीड करने हैं, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर आपको जो इंश्योरेंस है इसकी हिस्ट्री, प्रिंसिपल, इसकी टाइप्स वगैरह, प्रीमियम क्या होता है, ये टर्म्स वाला, ये सब पीडीएफ मैंने दो सेंड किए हैं, वो आपको पढ़ने हैं टेलीग्राम में। तो टेलीग्राम का लिंक आपको नीचे कॉमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, ठीक है, या डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगी। उसके अलावा ये देखो, आपको ये ना एक टीचर हैं, मतलब इनका जो यूट्यूब चैनल है बैंकर शाला, मतलब टीचर नहीं है, एस्पिरेंट ही हैं, लेकिन इनका सिलेक्शन हो चुका है, ठीक है। तो इन्होंने ये मतलब नाइन वीडियोज़ हैं आई थिंक, येस ये नाइन वीडियोज़ हैं, इनको आपको कवर कर लेना है। इसमें इन्होंने बस ये थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी वीडियोज़ हैं, बारह मिनट सत्रह मिनट की इतनी इतनी वीडियोज़ ही हैं, तो आपको ये कवर करनी है। इसमें से आपको अच्छे से इंश्योरेंस की नॉलेज मिल जाएगी, ठीक है। उसके अलावा आपको क्या करना है, एक ना मृणाल सर हैं, यूपीएससी के लेक्चर लेते हैं ये, तो इनके भी आपको लेक्चर्स, तीन लेक्चर देखने हैं, मैं आपको बता देती हूँ कौन कौन से, एक सेकेंड। तो ये आपको फर्स्ट लेक्चर दिख रहा है, एल लेक्चर टू, ये पार्ट ट्वेल्व, ये आपको कवर करना है। उसके बाद ये जो इंश्योरेंस सेक्टर वाला ये वाला पार्ट एक कवर करना है, मतलब ये वीडियो, और तीसरी वीडियो ये वाली, ये तीनों वीडियोस मतलब एक ये और दो जो सबसे ऊपर थी, इन दोनों को आपको कवर करना है, ठीक है। ये दोनों वीडियोस कवर करनी है। इतने में आपका इंश्योरेंस सेक्टर का जो भी है, मतलब आपके आपको नॉलेज चाहिए वो हो जाएगा। और करंट अफेयर सेक्शन में मेन कोशिश करना जितने भी इंश्योरेंस वाली न्यूज़ होंगी उनके ऊपर ज़्यादा फोकस करना, कि मतलब अगर वो वाली जो कंपनी है इंश्योरेंस कंपनी, उसने इसके साथ टाई अप करा है, ये इंश्योरेंस कंपनी ने इसके साथ टाई अप करा है, तो ये ऐसी न्यूज़ के ऊपर आपको ज़्यादा मेन फोकस रखना है, ठीक है। तो ये आपको मैंने ओवरऑल आई थिंक जानकारी दे दी है इसके बारे में, जो जो मेरा प्लान है। अगर कुछ चेंजेस होंगे तो मैं आपको साथ साथ अपडेट कर दूंगी हमारे मेरे प्लान के बारे में। और अगर आपकी इसके अलावा कोई क्वेरी है तो आप पूछ सकते हो। और हाँ, इस एग्जाम में मेन जो फ़ायदे की बात है, यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है। यहाँ पर लिखा है इन्होंने there will be negative marking, मुझे लगता है कि इन इनसे कोई मतलब मिस्टेक हो गई है, करियर पावर, लेकिन यहाँ पे नहीं है, मतलब ऐसा कुछ नोटिफिकेशन में नहीं आया कि यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग है। So this is all about this video friends, thank you so much.